Hi guys, welcome to my YouTube channel. तो आज की जानकारी काफ़ी स्पेशल होने वाली है, जिसमें मैं बताने वाला हूं आपको keyframe से रिलेटेड खास जानकारी। टेक्स्ट के ऊपर कैसे keyframe लगाएं और मूवी को पर keyframe बना लगा के उसको कैसे स्पेशल बनाएं, कटआउट को भी आप keyframe कर सकते हैं कैसे। तो उसके लिए चलना पड़ेगा आपको kinemaster में। तो सिंपली हम करते हैं kinemaster पर क्लिक। तो जैसे हमने कर दिया है kinemaster पर क्लिक और उसके बाद ये लोड लेके खुलना शुरू हो रहा है। तो हमें करना है क्रिएट पे क्लिक और क्रिएट पे क्लिक करने के बाद से यहाँ से ले लेते हैं क्रिएट न्यू और 69 का रेशियो करते हैं सिलेक्ट। तो जैसे देख रहे हो मैंने 69 का रेशियो कर दिया सिलेक्ट और हम आ चुके हैं अपने kinemaster के। तो यहाँ से हम येलो बैकग्राउंड करते हैं सिलेक्ट और येलो बैकग्राउंड सिलेक्ट करने के बाद हमें जाना होगा लेयर में। लेयर में जाने के बाद मीडिया को सिलेक्ट करते हैं, वहाँ से ले लेते हैं एक वीडियो जिसको हमें करना है keyframe. तो keyframe करने के लिए हम वीडियो यहाँ से ले लेते हैं। तो सिंपली हम यहाँ से वीडियो को, तो जैसे कि दोस्तों हमने यहाँ से एक वीडियो ले लिया है जिसमें सिर्फ है और इस वीडियो को हम आपको एक बार प्ले करके पूरा दिखा देते हैं। तो जैसे कि दोस्तों वीडियो को प्ले करके आपको पूरा दिखा रहे हैं हम कि किस तरह का ये वीडियो है। तो ऊपर वाली स्लाइड जो छोटी है उसको हम कर लेते हैं थोड़ा बड़ा, जो वीडियो के बराबर, और वापस से आ जाते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हो डिलीट का जो बटन आपको शो हो रहा है, उस डिलीट के बटन के ऊपर आपको चाबी का निशान दिखाई दे रहा है जिसपे सर्कल के ऊपर प्लस का चिन्ह है, उसको हम यहाँ पे लगा लेते हैं। और उसके बाद करते हैं थोड़ा स्क्रॉल, यानी उस वीडियो को हमें करना है स्क्रॉल, वीडियो की स्लाइड को। तो वीडियो की स्लाइड स्क्रॉल करने के लिए तो जूम इन आउट करके जो हम आपको दिखा रहे हैं, तो अभी सिंपली तो वीडियो को थोड़ा हमने किया स्क्रॉल और स्क्रॉल करने के बाद हम इसको जूम इन आउट कर सकते हैं। तो ऑटोमेटिक हमारा जो की है वो लगना शुरू हो जाएगा। अगर हम इसको इन करेंगे तो की ऑटोमेटिक लगना, नहीं आपको सिर्फ एक बार की को सिलेक्ट करना है, बार बार की नहीं लगाना है। तो सिंपली हम देख रहे हैं कि इस सिप को हमने जूम करके पूरा फुल स्क्रीन कर दिया है। तो ये काफ़ी स्क्रीन पर पूरा जो सिप आ रहा है और इसका हम बैक पोर्शन को भी चाहते हैं कि हमारा फुल स्क्रीन यानी पूरी स्क्रीन पर दिखाई दे, तो वहाँ पे हम फिर एक की लगा सकते हैं। यानी जैसे हम करेंगे तो ऑटोमेटिक इसमें की लगना शुरू हो जाएगा। तो सिंपली जैसे कि आप देख रहे हो तो वीडियो को आप एक इंटरेस्टिंग बना सकते हैं keyframe की मदद से। तो काफ़ी अमेजिंग है ये। आप जिस भी दृश्य को आप दिखाना चाहते हैं उसको आप keyframe कर सकते हैं। जैसे स्विमिंग पूल को मैंने जूम करके और ज़्यादा पास लेके आ रहा हूँ तो यहाँ ऑटोमेटिक यहाँ पे भी हमने एक की लगा दी है। अब वापस से चलते हैं हम टेक्स्ट पे, जिसको हमें करना है keyframe. जैसे कि आपने देखा होगा टेक्स्ट जो है पूरी स्क्रीन पे राउंड राउंड घूमता है, अप डाउन लेफ्ट राइट। तो दोस्तों टेक्स्ट को keyframe करने के लिए हमें लेयर में जाने के बाद टेक्स्ट पे करना है क्लिक और उसके बाद आ जाते हैं हम टेक्स्ट को लिखने के लिए। तो यहाँ पे हम कुछ टेक्स्ट लिख रहे हैं जैसे कि आई Love India, I love my India. तो इस टेस्ट को हम लेके चलते हैं वहाँ पे जहाँ पे हमें करना है इसको keyframe. तो ओके पे करना है क्लिक, और ओके पे क्लिक करने के बाद तो जैसे कि दोस्तों देख रहे हैं हमारा यहाँ पे ये टेस्ट आ चुका है जो वाइट शो नहीं हो रहा है, तो हमें इसका करना पड़ेगा कलर चेंज। तो यहाँ से हम कर लेते हैं इसके कलर को चेंज। तो हमने यहाँ से रेड कलर को कर लिया है सिलेक्ट, और थोड़ा इसमें हम शैडो आउटलाइन या इसको ग्लो भी दे सकते हैं। तो सिंपली यहाँ से इसको आउटलाइन को कर लेते हैं इनेबल। तो ये थोड़ा अब हमें ठीक सा दिखना शुरू हो गया है। अब इसको करना है keyframe, तो उसके लिए हमें चलना पड़ेगा दोबारा से फिर डिलीट के ऊपर जो बटन देख रहा है की का, उसको हम करते हैं प्रेस। तो हमने प्रेस कर दिया और स्क्रीन को करते हैं थोड़ा स्क्रॉल, जो टेस्ट ले रखा है उसको कर रहे हैं स्क्रॉल। तो स्क्रॉल करने के बाद हम इसको जहाँ भी रोटेट करके ले जाएंगे, यानी जहाँ भी मूव कराना चाहेंगे, तो ये ऑटोमेटिक मूव होना शुरू हो जाएगा। तो जैसे कि देख रहे हैं हम इसको ऊपर मूव करा के ले जा रहे हैं, यहाँ भी आप मूव करा सकते हो और इस कोने में भी मूव करा सकते हो, आप डाउन कर सकते हैं, आप राइट साइड और मूव करा सकते हैं। आप जैसे कि आप देख रहे हो जो की है वो ऑटोमेटिक अपने आप लगना शुरू हो रही है। तो इसको एक बार हम प्ले करके देख लेते हैं कि हमारा वीडियो किस तरह से keyframe हो चुका है। जैसे कि दोस्तों देख रहे हैं काफ़ी अच्छे तरीके से keyframe हो चुका है। हमारे टेस्ट भी काफ़ी अच्छे से की हो रहा है और पूरी स्क्रीन पे ये मूव कर रहा है काफ़ी अच्छे तरीके से। तो दोस्तों आप भी इसी तरह कर सकते हैं इसको keyframe. तो ये जानकारी आपको कैसी लगी please like share and subscribe, और छोटे यूट्यूबर्स को भी प्लीज़ सपोर्ट करना ना भूलें। धन्यवाद, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।